आईपेल दो हजर बाइस के चबवन में मैच में रॉयल चैलेजन बैकनू ने सनराइजस हैदवाद को सट सटन से हरा कर अपनी शांदार जीत को दर्ट किया बैंगलोर ने पहले बल्लेबाजी करते वी तीन विकीट पर 192 का विशाल सकोर किया फिर हैदवाद की टीम को 19 जर्शमलाव 2 ओवर में 145 पर धेर कर दिया इस मुकाबले में आज सीबी की टीम ग्रीन जर्शी पहन कर मैदान पर उतरी थी आईपेल के इतिहास में बैंगलोर का ये तीसरा ही मैच था जिसमें ग्रीन जर्शी पहन कर मैच खेलने के बाद उनको जीत नसीब हुई है यहां हम आपको आज यह बताने वाले हैं कि आईपेल में ग्रीन जर्शी पहन कर मैच खेलने वाले के बाद बैंगलोर की टीम का प्रधिशन कैसा रहा के आईपल के इतिहास में अब तक केवल तीन बारी ऐसा हुआ है जब आर्चीभी को ग्रीन जर्सी में जीत मिली है वही टीम के पिछले 6 साल में पहला मैच था जिसमें ग्रीन जर्सी में उसे जीत मिली है बैंगलोर की टीम ने आई पेल के इतियास में अब तक 11 बार ग्रीन जर्सी पहन कर मैच खेला है जिसमें उसे किवल 3 बार ही जीत मिली है और जीत उसे साल 2011, 2016 और 22 में नसीब हुई है कि RCB इस बार फाइनल तक जरूर पहुचेगी हालां कि RCB के साथ महज़िक संयूग ही है कि 2011 और 16 में ग्रीन जर्सी में जीत मिलने के बाद फाइनल में उसे हार का सामना भी करना पड़ा साल 2011 फाइनल में टीम को चिने सुपर किंग के हाथो 58 डनों से जबकि 2016 में उसे संड्राइज से सहतरबाद के खिलाब नजदी की मुकाबलों में आठ रन की हार का सामना करना बहराल इस पूरी खाबर को लेकर आपकी क्या रहा है आप अपने आग कोमेंट बॉक्स में लिके ऐसी और भी किर्केट के अपडेट के लिए हमारे चैनल को जरू से स्क्राइब करें